हला आपीबन मैं हूं मदू सिंग आपको स्वागत है मेरे चैनल मदूफी मी तड़का में और आज मैं एक अमन कलाकार का सॉंग लाई हूं और अमन कलाकार का निपलाय आया है सैमी के लिए और इस सॉंग का नाम है गेम ओवर इस सॉंग का नाम देखकर ऐसा लग रहा है कि तरह यह बीफ चल रही है एक दूसरे के साथ सच में मज़ा आने वाला है क्योंकि अमन कलाकार के जो सॉंग होते हैं वो सच में अमेजिंग होते हैं और जिस तरह वह रैप करते हैं सच में आउस्टैंडिंग होते हैं तो चलिए देखते हो इनके इस सॉंग में ऐसा क्या है और यह जो सौंग है वो 18 प्लस है तो प्लीज गाइज 18 प्लस वाले ही देखें इसे सौंग देख लेते हैं और इस बार अमन का लाकार क्या लेकर आए है सैमी के लिए तो विडियो शू करते हैं क्या बोला भी जांटू हम जुट्टा तो तूम जो फोटो में तुम पब्लीक को बोल रहे के मुंबाई में बैटके खा रहे हैं वो फोटो तो मेरा मुंबाई का है ही नहीं और तू सबको बोल रहे कि मैं तेरे को डिस करके फेमस हुआ तो एक बार तेरा डिस्ट्रेक और मेरा डिस्ट्रेक का व्यूज देख ले तेरे को खुद पता चल जाएगा हाँ कलाकार इस बार सब खतम करते क्या अब तुम्हे मारेंगे तुझे कैसे पता की मेरा वाला छोटा मेरे लोडे को लेकि क्या मुह में तू सोता तेरे कुद्दे के पते पे नाम कला कार देख तेरा कुदा बना कैसे मेरा वफधार जी music से तूने तुने तो बौहत कमाया अल्ला के करम में क्यों नहीं लगाया तेरा गान फट गया ता साइफर में तेरे जैसे रपर घूमते है डाइपर में अब ए खाने का खुदी नहीं हकता पलाओ चाचा से बिढ़ना तो खुले में आओ खली बड़ा बड़ा डीलिंग तुम गणियां ही लाओ दीगा में सूट करके गोवा बताओ लेबल से बेटा तु जितना कमारा उसे ज्यादा मेरा गैंग गांजा फुक के ओड़ारा तेरा अल्ला का करम तो फ्लॉप हो गया मेरा क्या हुआ बाई छोटे मिलियन में जारा तु बेंगोल का टाइगर नी बेंगोल का छपरी गाल में गुसा के बे खोलू क्या छतरी बे वीडियो में गांजा प्यूँ तेरी क्यू फटरी प्लमडोक की बस्ती का चाचा है खतरी तुना तेरे बारे में बहुत बड़ा जाली बंडी को देता तु माबैं की गाली है यूटूब पे बेटा तेरा टिक टॉक नी है तेरा अब तक का कोई ट्रैक हिपप नहीं है सच मैने बोला तो गान तेरा जला उमर रे कम बहुत हाड मेरा कला मेरी कलम करे कतल तेरी कलम करे नकल इन चोटे मोटे रैपरों से लिता नहीं बतर मैंने डिया डिडिकेशन तरा बहुत स्ट्रगल मेरी सक्सेस के पीज़ चोड़े पासाल की हसर कमर्सल भी देता मैं हिपप भी इस गेम बने जी टीए पर चले यहां चिटकोड नी अबे क्या बोला तू जब मुझे लेबल साइन नी करना था तो मैं मुंबई करने क्या गया था अबे मैं तेरे जैसे लेबल पर डिपेंडेट नी रहता हूं बहुत जल्द अपना वेब सीरीज से गाना आ रहा और फैक्ट तो यही है कि G-Music को तूने पैसा दिया था ना कि पैसा लिया था और जब से तेरा G-Music में गाना फ्लोप हुआ है G-Music ने तरह गान में लात मार के भागा दिया तबी तो तेरा गाना तेरा चैनल से आर और यही फैक्ट है जहां तेरा नाम नी वो गाना मेरा फ्लोप सुन भोले का दिवानसुन जारकंडी पॉप दोनो गाना मेरा मिलियन में क्योंकि मेरा फ्लो इपॉप का टीचर वह ग्यान मुझ से लो कलकता मैं तेरे जैसे ब़ॉट सारे रैपर जारकंटे लेता मैं अक्केला कैकर तू बोले कि सेल्फी के लिए मैं मरता जाटू रैपरों से बेटा बात भी नि करता, खुद के ही चैनल से करता परमोसर खुद के ही चैनल से गाने में डालू मेरा कौपीराइट मेरा रखा ब्रोकर न दल्ला लेबल का कुत्ता बोला तेरा जल्ला कलकत्ता स्टेशन में घूमता तु नल्ला हाटू जड़ू रैपरों से बात भी नी करता कल रात मुझे आया चोटे मिनाच का कॉल बोलूंगा सच्चा या भोलूंगा पोल पापर रैप सौंग ते तो कुछ नी कमाया डीसी ने तेरे को कूतिया बनाया जब पैसा तुने मांगा तो काटा तेरा कॉल सतर मिलियन का बेहुआ तेरा जोल एसे पी परद्यू मंदाल में कुछ काला जया की हटेगी ठूटेगा ताला सच में तू बोलू तू बोले बस अले बाल मैं लाखो की बात करे भूमता तो पलसर में पुष्यू यूपी के बच्चे मुझे अपना फ्लो दिखा रहे क्या तो हाथ में दिया लेकर सुरच को आग दिखाते नी और किसान को खोधना और बाप को छोदना सिखाते नी अज्योस बॉत सबर गरो दिए जोड़े को दो दोड़ाए रापराउ करता हुद परिष्मार आपरे के विद आपहर एग पर हिप-प नंगला कार अज बैटा है पॉले का भक्त मैं तव अबागराई इस बार अमनकलाकार फूल ओन एनर्जी के साथ आया है और जिस दिर उन्होंने सैमी को सुनाया और सैमी ने अपने सौंग में राज को लेते फैक्ट बतायते और उसी फैक्ट को क्लियर किया यहां पर अमनकलाकार ने यही बोला सौंग में मेरे सक्सास के पीछे पांच साल की और सैमी ने सौंग में यह बोला था कि अमनकलाकार को जब लेबल साइन नी करना था तो वह मुंबई क्यों आया और अमनकलाकार ने उसी चीज़ का रिपलाय दिया कि मैं तेरी तरह जो है लेवल पर डिपांड नहीं करता हूं मेरे जो बहुत जल वैप सिरीज पर सौंग ंड़ होई और साथी साथ यह बोले कर स Tecumbe ने पैसदिया है ना कि तुझे जीज़ें पीसा दिये और तकर यह दो रही है घखाल है और दी यह तो 5 सौंग चुह में करमों तो अमन कलाकार ने इस song में Samy की इस तरह की पॉल खोली और अमन कलाकार की यह rhyming मुझे काफी अच्छे लगी जो की फणी सी भी थी ACP परतुमन दाल में कुछ काला तया की हटेगी तो तूटेगा ताला तो यह rhyming मुझे उनकी काफी अच्छे लगी जो के काफी फणी सी भी थी और Samy के साथ अमन कलाकार ने UP के कुछ रैपर है उन्होंने भी अमन कलाकार को डिस किया था तो अमन कलाकार ने इस song के थुरू उनको भी सुनाया और अमन कलाकार का जो फ्लो तालाश में वो मुझे काफी अच्छे लगा रैमिंग काफी अच्छे लगी मुझे उनकी और जिस तरह से वो रैप कर रहे थे वो मुझे काफी अच्छे लगा और जिस तरह से इस song में Samy और UP के कुछ रैपर थे उनको सुनाया है सौंग में अमन कलाकार ने और संग में उन्होंने facts खोले हैं fact बताए हैं श्यायद में true fact भी हो सकते हैं क्योंकि अमन कलाकार ने इस song में अपने fact बताया है और सामी को जिस तरह से उन्होंने सुनाया है सच में outstanding मुझे song काफी अच्छा लगा मैंने song काफी एच्छा लगा आप लगता है आप को यह song कैस बॉक्स में टाल दुए